नमस्कार बच्चों, हिंदी की आज की इस क्लास में आप सभी का हार्दिक स्वागत। आज हम व्याकरण मंदाकिनी से अध्याय दो का अध्ययन प्रारंभ करेंगे। अध्याय दो का नाम है वर्ण विचार, यानी कि Orthography। दरअसल हम यहाँ पर जानेंगे सबसे पहले कि अक्षर क्या होता है। भाषा यानी कि लैंग्वेज, इसकी जो सबसे छोटी इकाई होती है उसे हम ध्वनि यानी कि साउंड बोलते हैं। ठीक है, भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनि यानी कि साउंड है और इन्हीं ध्वनियों को हम कहते हैं अक्षर। अक्षर यानी कि लेटर, ठीक है, L E double T E R. अक्षर के लिखित रूप को वर्ण कहा जाता है। ठीक, यानी कि जब हम अक्षरों को लिख लेते हैं, जैसे कि आ, का, चाटा, पा, मा, ये लिखा हुआ है, तो इसी को हम क्या बोलेंगे? वर्ण बोलेंगे। यानी कि अगर हम इस बात को दोहराएं एक बार कि भाषा की सबसे छोटी इकाई ध्वनि होती है, जिन्हें हम अक्षर बोलते हैं। जब इन्हीं अक्षरों को लिख लिया जाता है इस रूप में, तो इसको कहा जाता है वर्ण। क्या ये बात क्लियर है? <clears throat> ये चित्र आपके सामने बने हुए हैं। राधा नाच रही है और मोहन गाता है। राधा का नाचता हुआ स्वरूप यहाँ आपके समक्ष है और मोहन का गाता हुआ, ठीक, दोनों अपना अपना काम कर रहे हैं। तो ये जो दोनों वाक्य हैं, वाक्य क्या है? राधा नाच रही है और मोहन गा रहा है, ठीक है, ये वाक्य हैं। ओके, राधा का नाचना और मोहन का गाना, ये दोनों वाक्य हैं। अब इन्हें अगर हम ध्यान से थोड़ा सा समझें, राधा एक शब्द हुआ। दरअसल ये जो दोनों वाक्य हैं, वाक्य क्या होते हैं? देखिए, राधा नाच रही है, ये चार शब्द हैं। शब्द कैसे बने हैं? शब्द बने हैं वर्णों के मेल से। तो हम सबसे पहला शब्द ले लें राधा। तो राधा नाम का ये जो शब्द है, ये किन किन वर्णों से बना है? एक तो ये रा, रा जब बगैर आ के होता है तो उसके नीचे हम ये जो हिस्सा लगाते हैं, ये इसे हम बोलते हैं हलंत। ठीक, हलंत का मतलब होता है कि ये रा नहीं है, ये आधा रा है। ठीक, आधा रा पूरा रा कैसे बनता है? जब उसमें छोटा ई की मात्रा जुड़ जाए। ठीक, लेकिन चूंकि यहाँ ये अगर केवल रा होता तो आधे रा में हम प्लस आ करते, लेकिन चूंकि ये रा नहीं रा है तो इसमें क्या रहेगा? इसमें आ की जगह क्या होगा? बड़ा आ होगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ राधा जो लिखा हुआ है इसमें कौन-कौन से वर्ण हैं। इसमें एक तो आधा रा है, दूसरा बड़ा आ है, तो ये दोनों मिला करके बन गए रा।
और आधा धा और फिर बड़ा आ, तो ये हो गया धा। तो कुल मिलाकर के ये शब्द बन गया राधा। तो चार वर्ण बनते हैं, चार वर्णों को मिला करके बनता है ये शब्द जिसका नाम है राधा। उसके बाद है नाच, तो आधा ना, फिर न आ तो हो गया ना, और च प्लस आ तो हो गया चा, <clears throat> तो नाच बन गया। ये भी चार वर्ण है। रही में आधा रा, फिर छोटा आ, क्योंकि ये केवल र है, रा नहीं है, तो इसीलिए छोटा आ आया है यहाँ पे। और ह फिर बड़ी की मात्रा, तभी तो ये रही बना, तो इसमें भी चार वर्ण है। मोहन में आप देखेंगे छह वर्ण हैं, म प्लस ओ की मात्रा, आधा ह प्लस अ प्लस आधा ना और प्लस अ, तो ये छह वर्ण हैं। इसी तरह से गाना में ग प्लस बड़ा आ, न प्लस बड़ा आ, चार वर्ण है। गाता में भी चार वर्ण हैं। और है में आप देख सकते हैं केवल दो वर्ण हैं, क्योंकि है जो बनता है वो आधा आ और अ की मात्रा से बना है। ठीक है। अच्छा, अगर यही केवल हे होता तो ये कैसे बनता? आधा हा प्लस ए की मात्रा, यहाँ मात्रा ए नहीं है, अ की मात्रा है। तो आप देख सकते हैं ध्वनियों को जब हम अलग-अलग लिखते हैं तो जो लिखित रूप में हमें दिखाई पड़ते हैं वही वर्ण है। तो यहाँ लिखित रूप में हमें ये जो ध्वनियाँ हैं, राधा शब्द में जो ध्वनियाँ हैं वो र, आ, ध, आ हैं, तो ये चारों वर्ण कहलाएंगे। तो ध्वनियों को अलग करने से जो कुछ हमें लिखित रूप में दिखाई पड़ता है वही वर्ण है। मुझे लगता है बच्चों ये बात समझ गए होंगे। इसे परिभाषित कर लें, अगर हम वर्ण को परिभाषित अगर करना चाहें तो वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके और टुकड़े नहीं हो सकते हैं। जैसे ये जो टुकड़े आपने कर दिए हैं गाता के, अब इसको फर्दर नहीं टुकड़ों में बांटा जा सकता है। ठीक है, तो यही ध्वनि क्या कहलाती है? वर्ण कहलाती है। ठीक है, तो मुझे लगता है कि आप <clears throat> ये बात समझ गए होंगे। और अब हम आगे जानते हैं कि ये जो वर्ण होते हैं कितने प्रकार के होते हैं। वर्ण जो होते हैं मुख्यतः तीन प्रकार के हैं। एक तो स्वर, जिन्हें हम वॉवेल बोलते हैं। आपने अंग्रेजी में पढ़ा था ए ई आई ओ यू, ये स्वर होते हैं। तो हिंदी में भी हम कुछ जानना चाहेंगे ना। देखिए हिंदी में कुल मिलाकर के तेरह स्वर हैं, और ये कौन-कौन से हैं? हिंदी वर्णमाला में आ से लेकर के आह तक, ठीक है। जो पहला हिस्सा हिंदी वर्णमाला का दिया गया है उसमें प्रारंभ के जो तेरह आपने पढ़ा आ, स्वर, ये क्या होंगे? मतलब तेरह जो वर्ण होंगे ये स्वर कहलाएंगे। कौन कौन से होते हैं इसमें? सभी को वर्णमाला आती होगी ना हिंदी की? छोटा बड़ा छोटी बड़ी छोटाऊ बड़ाऊ ए आई आई ओ आओ ऋण अंग आ, तो ये तेरह स्वर हो गए बच्चों। ठीक, यहाँ देखिए इसकी परिभाषा इन्होंने बताते हुए कहा है कि कुछ वर्णों का उच्चारण करते हुए जिह्वा यानी कि ज़ुबान मुख के किसी भाग को छूती नहीं है। बस श्वास वायु जो होती है वह निकलती है तो जो हमारा मुँह है वो कभी जिह्वा उसको संकरा यानी कि पतला कर देती है और कभी उसे खोल देती है। बस इतना अंतर होता है। बाकी ज़ुबान जो है वावल के उच्चारण में मुख के किसी भी भाग को छूती ही नहीं है, इसीलिए इन्हें वावल कहा जाता है। ये वर्ण किसी भी अन्य वर्ण की बिना किसी सहायता के बोले जाते हैं, इन्हें स्वर कहा जाता है। इनकी संख्या तेरह है, जिन्हें मैं अभी आपको बता चुका। जो दूसरा प्रकार है वर्णों का <clears throat> वह है व्यंजन, कंसोनेंट्स। ठीक, तो कंसोनेंट्स जो हैं ये है हिंदी वर्णमाला में पैंतीस की संख्या में माने जाते हैं। कितने? पैंतीस। तो कुल वर्णमाला जो हिंदी की वर्णमाला है उसमें कितने अक्षर हो गए, कोई बता सकता है? चलिए बताइए फटाफट, स्वर और व्यंजन मिला के कितने आ, कुल मिला के अक्षर हुए? चलिए, जो आपको पता चले तो कमेंट बॉक्स में लिखें। चलिए हम व्यंजन की बात करते हैं। तो स्वर की जब सहायता से कोई भी वर्ण बोला जाता है, स्वर की सहायता के बिना अगर कोई वर्ण नहीं बोला जा सकता है तो वही व्यंजन है। व्यंजन तीन तरह के होते हैं, स्पर्श व्यंजन, अंतःस्थ व्यंजन और ऊष्म व्यंजन। इन्हें हम आगे अभी जानेंगे। और एक जो तीसरी कैटेगरी है या तीसरा जो टाइप है वर्ण का वो है अयोगवाह। इन्हें हम बोलते हैं आफ्टर साउंड्स। ये क्या होते हैं थोड़ा सा जानिएगा। ये दरअसल ऐसे वर्ण होते हैं जो ना तो स्वर के मेल से और ना ही व्यंजनों के मेल से बनते हैं। इनका उच्चारण स्वरों में स्वतंत्र रूप से होता है। ठीक है, इनका उच्चारण जो होता है वो स्वरों की ही तरह से स्वतंत्र रूप से होता है। कैसे? तो इसमें क्या क्या आता है, ना ही व्यंजनों की तरह ये प्रयोग में लाए जाते हैं। आ, मतलब ये आ, इनका उच्चारण स्वरों की बात स्वतंत्र रूप से होता है और इन्हें व्यंजनों के रूप में प्रयोग में लाया नहीं जाता है। इनका प्रयोग जो होता है वह सदैव वर्ण के अंत में होता है, प्रारंभ में नहीं हो सकता। तो इसमें जो आपके जिन्हें हम स्वर कहते हैं वह आते हैं कौन कौन से? वह आते हैं आ, विसर्ग वगैरह। ठीक है, तो इसमें आता है जैसे आह। ठीक है, तो ये सब जो है ये वर्ण ये अंत में आते हैं, वर्ण के अंत में ही इनका प्रयोग होता है, अंतःकरण, अंतः आदि। ठीक, तो ये आप समझ गए होंगे। प्रारंभ में ये नहीं आ सकते, मतलब कहीं आह से, ये जो आह है इससे शुरू होने वाला कोई शब्द आपने नहीं देखा होगा। चलो अभी हमने तीन जाने वर्ण के प्रकार, स्वर, व्यंजन और अयोगवाह। अब हम जानते हैं कि स्वर कितने प्रकार के होते हैं। स्वर मुख्यतः तीन तरह के होते हैं। पहला प्रकार कौन सा है? जिन स्वरों के ह्रस्व स्वर है, जिन स्वरों के ह्रस्व माने शॉर्ट, छोटा, लघु, जिन स्वरों के उच्चारण में कम से कम समय लगता है, उन्हें ह्रस्व या लघु स्वर बोलते हैं। इन्हें मूल स्वर भी कहा जाता है, क्योंकि ये दूसरे स्वरों के मेल से नहीं बनते, ये स्वयं से बने होते हैं। जैसे छोटा आ, छोटी ई, छोटा उ और री, ये स्वयं में बनते हैं, ये मूल स्वर हैं। दीर्घ जो होते हैं, दीर्घ स्वर, वह क्या होते हैं? जिन स्वरों के उच्चारण में ह्रस्व स्वर के उच्चारण से लगभग दुगुना समय लगता है, उन्हें दीर्घ स्वर कहा जाता है। इन्हें संयुक्त स्वर भी कहा जाता है। जैसे बड़ा आ, तो बड़ा बनता है एक छोटा आ और दूसरे छोटा आ को मिला के, बड़ी ई बनती है दो छोटी ई से, बड़ा उ दो छोटा उ से बनता है। ए जो बनता है वो आ प्लस ई से बनता है, आए आ प्लस ए से बनता है, और ओ जो है आ प्लस बड़ा उ से बनता है, ओ जो है वो आ प्लस ओ से बनता है। तो ये दीर्घ स्वर हो गए, ठीक। फिर आता है प्लुत स्वर। प्लुत स्वर क्या होते हैं? प्लुत स्वर वह होते हैं जिनके उच्चारण में ह्रस्व स्वर के उच्चारण से तिगुना समय लगता है। अब इसमें कौन सा स्वर होगा बच्चों, दिमाग लगाइए, कोई बता सकता है क्या ऐसा कौन सा स्वर है? आपने तेरह स्वर अभी सुने थे मैंने, जिनको एक एक करके बोला भी था, उनमें ऐसा कौन सा स्वर है <clears throat> जो बेसिकली ह्रस्व स्वर से तीन गुना समय लेता है? तो इसमें कौन सा आता है? इसमें आता है बच्चों प्लुत स्वर में जो मुख्य रूप से आता है वह होता है, आपने सुना होगा जैसे ओम सुना होगा, क्या सुना है? ओम, है ना। तो प्लुत स्वर में क्या होगा, जैसे ओम है तो आ, है ना, प्लस ओम करना है ना, तो ओ म, इस तरह से बोला जाता है। तो ये जो दीर्घ का ये चिन्ह है इसकी लंगेटिविटी बढ़ाता है। जैसे आप ओम बोलें खाली ओम, फिर आप बोलते हैं ओम। तो जब हम किसी शब्द को, जब किसी स्वर को हम बोल रहे हैं तो स्वर में, ह्रस्व स्वर में जितना समय लगता है उसका तीन गुना समय लग जाए। तो जैसे हमने बोला ओम, तो ये हो गया खाली अ, ओ और मा। जब हमने बोला ओम, तो ये आ ओ को थोड़ा सा खींचना हुआ और फिर माँ आया, ठीक है। ये बात शायद आपको समझ में आ रही होगी। यही प्लुत स्वर कहलाता है, ठीक है। जैसे मान लिया हमें किसी से बोलना है कहीं पे सुनो, लेकिन वो नहीं सुन पा रहा है, तो हम बोलेंगे सुनो। तो सुनो को फिर कैसे लिखा जाएगा? सुनो को फिर ऐसे लिखा जाएगा, ठीक। ये प्लुत स्वर कहलाते हैं। अभी बहुत गहरे में मत जाइए, इतना काफ़ी है आपके समझने के लिए। व्यंजन के भेद की बात करें तो जैसा कि पहले ही बता चुके हैं, व्यंजन जो है वह तीन भेद में होते हैं। पहला भेद होता है स्पर्श व्यंजन। स्पर्श व्यंजन वह होते हैं जिनके उच्चारण में जिह्वा जो है वह मुख के अलग अलग भागों का उपयोग करती है। क्योंकि वो उनके भागों को उपयोग करता मतलब उन्हें जिह्वा टच करता है, छूता है, स्पर्श करती है। तो इसको हम स्पर्श व्यंजन कहते हैं। का से लेकर माँ तक के जितने भी व्यंजन हैं, का, खा, गा, घा, गा, चा, छा, जा, झा, या, टा, ठा, दा, डा, ढ, णा, ता, था, ता, धा, ना और पा, फा, बा, भा, मा, ये पच्चीस जो वर्ण हैं, ये क्या हैं? ये व्यंजन हैं और यह सब स्पर्श व्यंजन है। ठीक, इसको हम का वर्ग बोलते हैं, इसको हम चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग और पा वर्ग बोलते हैं। वर्ग मतलब क्लास। अब देखिए पांच पांच वर्णों के, पांच पांच व्यंजनों के ये यहाँ पर वर्ग बने हुए हैं। तो इतना क्लियर है ना, का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग और ता और पा वर्ग। ठीक, इसके बाद में हम थोड़ा सा जाने, ये तो हमने जान लिया स्पर्श व्यंजन। फिर आते हैं अंतस्थ व्यंजन, सेमी वॉवेल्स। इन व्यंजनों के उच्चारण में जिह्वा मुख का पूरा स्पर्श, जिह्वा का पूरा जो स्पर्श है वो मुख के किसी भाग पर नहीं होता है। ये चार व्यंजन हैं, या, रा, ला, वा, ये चार ऐसे व्यंजन हैं जिन्हें जिह्वा मुख के जिह्वा का पूरा टच नहीं होता मुख के किसी भाग से। आप बोल के देखिए, या, रा, ला, बहुत हल्का सा टच होता है या, रा, ला और वा के उच्चारण में जिह्वा का। लेकिन उससे पहले जो आपने जो पढ़े थे व्यंजन, वो कौन से व्यंजन थे? जो स्पर्श व्यंजन थे, वो जिह्वा मुख के किसी एक भाग को छूती है। जैसे का वर्ग जो है का, वो कंठ को छूता है। चा चा जो है वो दांत जो है दांतों, चा चा जब हम बोलते हैं तो जिह्वा और दांत इनसे मिल करके ये बनता है। तो अभी ये कहाँ से कैसे बनता है इसे हम आगे जानेंगे, पूरा डिटेल में पढ़ेंगे। लेकिन अभी हम ये जान लें कि ये जो स्पर्श व्यंजन के बाद अंतस्थ व्यंजन है, ये चार होते हैं, या, रा, ला और वा। ऊष्म व्यंजन वह होते हैं जिन व्यंजनों के उच्चारण में मुख से गर्म श्वास वायु रगड़ खाते हुए निकलती है, यानी कि घर्षण के साथ निकलती है, जैसे शा, शा, सा और हा। आप देखिए इसमें हवा तेजी से मुख के बाहर से निकलती है, ये इसीलिए ऊष्म व्यंजन कहलाते हैं। गर्म हवा, उष्म उष्म माने गर्म हवा मुख से बाहर निकलती है।